Welcome to the training program of assessors that is called as TOA. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। uh, ये प्रोग्राम बेसिकली एसेसर्स के लिए है uh, और जो भी स्लाइड है उसमें आपको बताया जा रहा है कि इस पूरे ट्रेनिंग प्रोग्राम का आउटकम क्या है। तो सबसे पहले जो आप एक चीज़ जानेंगे कि <clears throat> कि एसेसर का काम क्या है वो आप जानेंगे। आप कॉम्पिटेंसी बेस्ड असेसमेंट लेना सीख जाएँगे। जैसा कॉम्पिटेंसी का पहले भी आपको बताया हुआ है, कॉम्पिटेंसी का मतलब होता है योग्यता। तो आपको जो मूल्यांकन करना है, आपको जो असेसमेंट लेना है, वो अगले की योग्यता के आधार पर होना चाहिए। जिस पर उनको ट्रेनिंग मिली है उसी जॉब रोल के हिसाब से आपको ट्रेनिंग कराना है और उसी ट्रेनिंग के बेसिस पर आपको असेसमेंट लेना है, मूल्यांकन करना है। उसके बाद कहता है आपको जो भी असेसमेंट लेना है वो vocational skills, knowledge and understanding पर लेना है। जैसा कि मैंने पहले बताया हुआ है, क्वालिफिकेशन पैक में, जिसको हम शॉर्ट में क्यूपी बोलते हैं, उसके अंडर में होता है नेशनल ऑक्यूपेशनल स्टैंडर्ड्स। किसी भी काम को करने का जो एक स्टैंडर्ड है वो सारी चीजें क्वालिफिकेशन पैक में आपको मिलती हैं। उसमें होता है परफॉर्मेंस क्राइटेरिया, काम को करने के जो क्राइटेरिया हैं वो होते हैं परफॉर्मेंस क्राइटेरिया। उसके डिटेलिंग में जाएँगे तो होता है नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग एंड स्किल, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं के यू एस। ठीक है, अब के यू एस की कहानी अगर हम बात करें तो आप असेसमेंट में ये तीनों एलिमेंट आपको मूल्यांकन करना होता है, तब जाके ये असेसमेंट होता है, या एल्स ये एग्जामिनेशन हो जाएगा। ठीक है, तो असेसमेंट का मतलब क्या होता है, आपको उनकी नॉलेज चेक करना है, उनका कौशल चेक करना है और उनकी समझ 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 चेक करना है। कहने का मतलब कि, और ये कैसे चेक करोगे, नॉलेज चेक करोगे आप थ्योरी पेपर से, स्किल प्रैक्टिकल एक्टिविटी से, और जो आपका अंडरस्टैंडिंग है, समझ है, वो वाइवा से आप करोगे। ठीक है, आपको इसके बाद पता होना चाहिए कि असेसमेंट रिजल्ट या एविडेंसेस, जो भी असेसमेंट के आप एविडेंसेस हैं उनको इवेल्युएट करेंगे, आप देखेंगे कि क्या सही एविडेंसेस हैं, जो असेसमेंट हुआ है क्या वो as per principle of assessment हुआ है, जिसको आगे वाले स्लाइड में हम जानेंगे। आपको ये भी पता करना होगा कि जो एविडेंस इकट्ठा हुआ है क्या वो as per rules of evidences है कि नहीं। तो ये सारी चीजें आपको पता चल जाएँगी इस ट्रेनिंग के बाद, है ना। इसके बाद इसके साथ साथ आपको ये भी पता चलेगा कि असेसमेंट के बाद की कार्रवाई क्या होती है।
आपको हेल्थ एंड सेफ्टी प्रैक्टिसेस कैसे अप्लाई करनी है असेसमेंट के दौरान, ये भी आप सीखेंगे। असेसमेंट एनवायरनमेंट क्या होता है ये भी आप जानेंगे, जैसा कि हमने पहले भी कवर किया हुआ है कि वो हर एक चीज जो आपके असेसमेंट इकोसिस्टम में असेसमेंट मूल्यांकन करने में आपको मदद करती है या प्रभावित करती है, वो हमारे असेसमेंट एनवायरनमेंट का हिस्सा होती है, जिसको हम दो भाग में बांट सकते हैं, टेंजिबल, इनटेंजिबल। टेंजिबल जिसको हम छू सकते हो, इनटेंजिबल जिसको हम महसूस कर सकते हो। जैसे टेंजिबल की बात करें, कुर्सी, मेज, projector, pen, paper, question paper, ये सारी चीजें आपकी टेंजिबल हो जाती हैं। इनटेंजिबल की बात करें तो आपका एनवायरनमेंट कैसा है, माहौल आपने कैसे बनाया हुआ है, आ, कैसा इकोसिस्टम आपने डेवलप किया, ये हो जाती है। इसके साथ साथ आपको ये भी पता लग जाएगा कि इमरजेंसी सिचुएशन में आपको कैसे एक्शन लेना है, आपका कोर्स ऑफ एक्शन क्या होगा। आपको हमेशा ये भी आपको पता होना चाहिए कि कैसे आप प्रोफेशनलिज्म को कैरी करेंगे ट्रेनिंग के दौरान। डिसिप्लिन रहना, एथिकल प्रैक्टिसेस करना। एथिकल प्रैक्टिस पे हमने पहले भी चर्चा की है कि भाई हमें एक बायस नहीं होना है किसी भी जाति या किसी भी समुदाय के प्रति, हमें किसी भी कोई भी प्री जजमेंटल होके कोई मार्क्स नहीं देना है किसी को, जो जो जैसा परफॉर्म करे उस हिसाब से हमको मार्क्स देना है, है ना। तो ये सारी चीज़ें आप इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में जानेंगे। जैसा कि हमने बताया था कि जैसे ट्रेनर का एक कोड है, वैसे ही आपके एसेसर का भी एक कोड होता है जो कि आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, जिसको हम बोलते हैं M E P Q two seven zero one. आपको याद नहीं रखना है, सिर्फ समझने की बात है कि ये टू सेवन जीरो वन एक कोड है जो कि एसेसर जॉब रोल को दिया हुआ है। लेवल, आप भी लेवल फाइव की ट्रेनिंग कर रहे हैं, जो भी ट्रेनर्स होते हैं वो लेवल फाइव सर्टिफाइड ट्रेनर्स होते हैं और एसेसर्स होते हैं। देखिए, एक सवाल आता है कि एसेसर क्या है, तो ये हमने चर्चा भी की, इसके बारे में आपको पता भी होना चाहिए कि देखिए, the assessor assesses candidates in an area of subject matter expertise. देखिए, जो एसेसर होते हैं, पहला काम उनका क्या होता है, वो असेसमेंट लेना, ये तो बिल्कुल क्लियर बात है। लेकिन असेसमेंट किसका? जिस सब्जेक्ट के हमारे एसेसर एक्सपर्ट हैं, जिस सब्जेक्ट की उनको दक्षता है, जिस सब्जेक्ट, जिस क्वालिफिकेशन, जिस जॉब रोल की एक्सपर्टीज है उनके पास, एक्सपीरियंस है उनके पास, उसी जॉब रोल की वो असेसमेंट करा सकते हैं, क्योंकि तभी तो उनको उस चीज के बारे में पता होगा। लेकिन जो असेसमेंट होगी वो एज पर ऑक्यूपेशनल स्टैंडर्ड्स होगी, जो उस जॉब रोल के स्टैंडर्ड बने हैं उसी के हिसाब से होगी, जिस जो हमें कहाँ मिलेगा, क्वालिफिकेशन पैक में। तो इसकी एक बहुत साधारण सी डेफिनेशन है, एसेसर वो होते हैं जो सब्जेक्ट, जिस सब्जेक्ट के वो महारथी होते हैं उसकी असेसमेंट लेते हैं as per the occupational standard या एज पर क्वालिफिकेशन पैक।
उनका काम होता है ट्रेनिंग पार्टनर से कोऑर्डिनेट करना, असेसमेंट एजेंसी से कोऑर्डिनेट करना। हमने एक कॉन्सेप्ट जाना था स्पोक का, जिसको एस पी ओ सी बोलते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है सिंगल पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। ठीक है, उनसे बात करना, समय, काम को समय से कंप्लीट करना, सब कुछ स्मूथ कराना, ये सारी चीजें होती हैं। असेसमेंट और एग्जामिनेशन का अंतर आपको बहुत डिटेल में चर्चा की हुई है। फिर से मैं बताता हूँ कि कैसे असेसमेंट और परीक्षा अलग होती है। देखिए, असेसमेंट हिंदी में मूल्यांकन कहलाता है, जिसमें कि और एग्जामिनेशन को बोलते हैं परीक्षा। इसके बाद हम जानेंगे कि कैसे फॉर्मेटिव असेसमेंट समेटिव असेसमेंट से अलग है। देखिए, सबसे पहली चीज तो आपको इस स्लाइड में पता चलेगा कि देखिए, जब हम मूल्यांकन की बात करते हैं, जब भी हम असेसमेंट की बात करते हैं, तो उसमें हमें तीन एलिमेंट कंप्लीट कवर करना पड़ता है असेसर को, जिसमें होता है theory, practical and viva. On the other hand अगर मैं एग्जामिनेशन की बात करूं तो वहां सिर्फ एक थ्योरी होता है। वो थ्योरी जो होता है वो बेसिकली कराया जाता है to check the knowledge of the candidate, उनका ज्ञान चेक करने के लिए, और इसमें कोई फीडबैक नहीं होता है, परीक्षा का कोई फीडबैक नहीं होता है। लेकिन मूल्यांकन की जब हम बात करते हैं, असेसमेंट की बात करते हैं, वहां पर क्या होता है, आपने थ्योरी करानी है टू चेक द नॉलेज, आपने प्रैक्टिकल कराना है उनकी कार्यकुशलता चेक करने के लिए, और साथ ही साथ आपको वाइवा कराना है टू चेक, टू मेजर उनकी समझ क्या है, उस विषय की समझ क्या है, क्या उनको पता है कौन सा टूल कहां पर इस्तेमाल करना है। इसके साथ साथ एक फीडबैक चैनल होता है जहां पर कैंडिडेट्स फीडबैक देते हैं ट्रेनर के बारे में, ट्रेनर फीडबैक देते हैं कैंडिडेट्स के बारे में। तो कहने का मतलब एक फीडबैक चैनल होना बहुत जरूरी है, और ये फीडबैक चैनल होता है असेसमेंट में। तो ये अंतर याद रखिए, बहुत जरूरी है असेसमेंट वर्सेस एग्जामिनेशन। देखिए, फॉर्मेटिव और समेटिव असेसमेंट की भी चर्चा की हमने। फॉर्मेटिव असेसमेंट जो हम इंटरनल असेसमेंट कराते हैं, मूल्यांकन करते हैं, जिससे हमें ये पता लग जाए कि भाई जो हम ट्रेनिंग करा रहे हैं क्या वो सही ट्रेनिंग जा रही है, लोगों को हमारी बात समझ में आ रही है, या जनरली ये ट्रेनर्स कराते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट, या हम एक ऐसी असेसमेंट हो जाए जिससे कि हमें ये पता चल जाए कि लोगों की समझ क्या है या लोगों को टॉपिक कितना समझ में आ रहा है। ये सारी चीजें फॉर्मेटिव असेसमेंट होती हैं। ये किसी भी तरीके से फाइनल रिजल्ट में कोई भी योगदान नहीं देती है, ये आपको तैयार करती हैं फाइनल असेसमेंट समेटिव असेसमेंट के लिए। समेटिव असेसमेंट फाइनल असेसमेंट होता है जहां पर आपको आपके परफॉर्मेंस के आधार पर आपको अवार्ड मिलता है और आपको सर्टिफिकेट इशू होता है। तो यही था formative versus summative assessment. Platform skill के बारे में भी बहुत डिटेल में चर्चा हुई है। फिर से आपको बता दिया जाए कि Platform स्किल होता है किसी भी ट्रेनिंग या असेसमेंट को कराने, संचालन का तरीका, संचालन की क्या स्किल्स है आपके पास। देखिए, संचालन, आप कितने भी दिग्गज ट्रेनर या असेसर हो, लेकिन अगर आपको संचालन नहीं आता तो आप ट्रेनिंग या असेसमेंट इफेक्टिवली नहीं कर सकते। इसके लिए आपके पास होना चाहिए Platform Skills. डिटेल वीडियो के लिए हमारी दूसरी वीडियो देखिएगा, उसमें बहुत डिटेल में Platform Skills को समझाया हुआ है।
प्रिंसिपल ऑफ असेसमेंट, देखिए आप असेसर हैं तो आपके लिए ये बिल्कुल बेसिक है कि आपको पता हो कि कोई भी असेसमेंट होते हैं उसके चार प्रिंसिपल्स होते हैं और उनके बारे में जानना जरूरी है। पहला प्रिंसिपल कहते हैं वैलिड होना जरूरी है। कोई भी आप असेसमेंट कराते हैं वो वैलिड होना जरूरी है। दूसरा रिलायबल, तीसरा फ्लेक्सिबल एंड चौथा फेयर। देखिए वैलिड से आप क्या समझते हैं? कभी भी <clears throat> जब आप असेसमेंट कराइए, कभी भी आप असेसमेंट कराइए तो जो आपका असेसमेंट होना चाहिए वो उसका लेवल सेम होना चाहिए जिस लेवल की ट्रेनिंग बच्चे को मिली है। अब ऐसा नहीं है कि क्लास सिक्स के बच्चे को आप बारहवीं क्लास के लेवल का परीक्षा करा देंगे या मूल्यांकन कर लेंगे तो ये इनवैलिड असेसमेंट होगी। वैलिड असेसमेंट तभी होगी जब आप जिस लेवल की ट्रेनिंग बच्चे को मिली है या कैंडिडेट को मिली है उस लेवल के ही आपको असेसमेंट करानी हो। तो आपको जब भी आप असेसमेंट के लिए शेड्यूल हो आप हमेशा देखें कि भाई किस लेवल की असेसमेंट करने आप जा रहे हो। दूसरा आता है रिलायबल। ठीक है, रिलायबल होना बहुत जरूरी है। आप किसी भी तरीके से आप असेसमेंट कराएँ लेकिन वो कंसिस्टेंट होनी चाहिए। कहने का मतलब एक बैच की आपने असेसमेंट कराया और उस बैच में सारे फेल हो गए, ठीक कुछ दिनों बाद अगर हमने उसकी रीअसेसमेंट कराया और बच्चे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, इसका मतलब है कि आपकी असेसमेंट रिलायबल नहीं है। कहने का मतलब है कोर्स ऑफ एक्शन, अगर एक ही बैच का मल्टीपल असेसमेंट करें within a fixed time interval तो उसका रिजल्ट लमसम सेम आना चाहिए। बहुत ज्यादा अंतर आ रहा है, इसका मतलब है कि कहीं तो गड़बड़ है, ये नॉन रिलायबल हो गया आपका। फ्लेक्सिबल होना बहुत जरूरी है। देखिए एज अ असेसर हमेशा बोला जाता है कि आपको रीजनेबल एडजस्टमेंट के लिए हमेशा तैयार होना चाहिए। रीजनेबल एडजस्टमेंट क्या होता है? जैसे कई बार क्या होता है कि हमें पता चलता है कि कोई कैंडिडेट है जो किसी तरीके से चैलेंज्ड है या किसी तरीके की इंडिविजुअल की जो नीड है या उसके हिसाब से हमें अपने कंटेंट को, अपने ट्रेनिंग और अपने असेसमेंट मॉड्यूल्स को थोड़ा सा उसमें एडजस्टमेंट करना होता है। जैसे आ, किसी बच्चे को कम दिखता है तो उनको आप आगे बिठा सकते हैं, अपने कंटेंट का फॉन्ट साइज बड़ा कर सकते हैं। ठीक है, किसी को ऊँचा सुनाई देता है तो आप उनको आगे बुला के बिठा सकते हैं, सो that, और उनसे बार बार पूछ सकते हैं। मतलब आपको फ्लेक्सिबल होना आपके कैरेक्टरिस्टिक में होना चाहिए, चाहे आप ट्रेनर हैं या फिर आप असेसर हैं, क्योंकि तभी जाके आप जस्टिफाई कर पाएँगे अपनी असेसमेंट को। ठीक है, स्टूडेंट को अपने असेसमेंट प्रोसेस के बारे में पूरा बताएँ, उनका अधिकार है, उनका हक है जानना। और उस हिसाब से अगर आ, कोई स्पेशल डिमांड आती है जो आपको लगता है कि which is in your own capacity, तो आप रीजनेबल एडजस्टमेंट कर सकते हैं। लेकिन रीजनेबल एडजस्टमेंट का या फ्लेक्सिबल होने का मतलब बिल्कुल नहीं है कि आप अपने स्टैंडर्ड से डेविएट कर रहे हैं, वो गलत चीज हो जाती है। चौथा पॉइंट होता है फेयर होना। देखिए आपको आपके असेसमेंट फेयर होनी चाहिए। किसी भी तरीके से आप परीक्षा कराएँ, किसी भी तरीके से आप मूल्यांकन करें, लेकिन वो एज पर क्वालिफिकेशन पैक होनी चाहिए।
आपको अलग से कोई सवाल या जवाब नहीं करने हैं, क्योंकि देखिए जो क्वालिफिकेशन पैक बना है ये भी इंडस्ट्री एक्सपर्ट से बना है और ये वैलिडेटेड है। तो आपका जो भी असेसमेंट होना चाहिए वो करेक्ट इक्विपमेंट पर होना चाहिए, ठीक है, और सही प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स यूज होने चाहिए, ऑक्यूपेशनल स्टैंडर्ड सही होना चाहिए और स्टूडेंट की जो नीड है, जो ऑलरेडी उन्होंने ट्रेनिंग की है उसके आधार पर होना चाहिए। ये चार प्रिंसिपल ऑफ असेसमेंट है और ये बार-बार आपसे जब आपके असेसमेंट होती है तो ये एग्जाम में भी पूछा जाता है, आपको याद होना चाहिए, valid, reliable, flexible and fair. Qualification pack पर हमारी एक वीडियो है जिसको आप देख सकते हैं, रेफर कर सकते हैं, वहां से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। देखिए इस पूरे जो असेसर जॉब रोल है, असेसर क्वालिफिकेशन पैक है, इसमें ये सारी चीज़ें हम, ये सारे नॉस हमको पढ़ना है और समझना है। जैसे कि plan and organise for competency based assessment, योग्यता के आधार पर आपको मूल्यांकन करना है, उसके लिए आपको प्लानिंग करनी है, उसके लिए आपको असेसमेंट को ऑर्गेनाइज करना है, आपको असेस करना है उनकी कार्यकुशलता को, उनकी समझ को और उनके ज्ञान को। आपको हेल्थ एंड सेफ्टी प्रैक्टिसेस भी करना है सो that कोई भी एक्टिविटी कराते समय बच्चा घायल ना हो, किसी प्रकार की कोई मिस हैपनिंग ना हो जाए। ट्रेनिंग असेसमेंट, जिसको हम assess training and assessment environment को आपको असेस करना है, और किसी भी प्रकार की अनियमितता होती है या डेविएशन होता है तो आपको रिपोर्ट करना है असेसमेंट एजेंसी को। Apply principles of professional practice at the work place, हमेशा प्रोफेशनल माहौल बनाना बहुत ज़रूरी है और खुद प्रोफेशनली वेल बिहेव्ड होके जाना है और एक एक ऑरा क्रिएट करना है, अपने आप को एक एक प्रोफेशनल बॉडी बन के जाना है और हमेशा एक प्रोफेशनल बिहेवियर रखना है एक दूसरे के साथ। ये हमारा रोड मैप है, जैसा कि हमने पिछले पहले भी डिस्कशन किया, उसी चीज़ का है कि भाई जब हम plan and organise for competency based assessment, तो इसमें क्या होता है, देखिए हमेशा क्वालिफिकेशन पैक पढ़िए। जब भी असेसमेंट लेने जाएं उसके पहले आपसे हमेशा उम्मीद की जाती है कि आप क्वालिफिकेशन पैक पढ़ें, उससे क्वेश्चंस बनाएं थ्योरी के, प्रैक्टिकल के, वाइवा के, एक्टिविटीज़ डेवलप करें, किस एक्टिविटी में कितने लोगों को आपको इंक्लूड करना है, ये सारी चीज़ें आपको पहले से प्लान करनी होती है, तब जाके आप इफेक्टिव असेसमेंट ले सकते हैं। असेसमेंट को इंटरप्रेट करें, समझें असेसमेंट को, असेसमेंट की क्या रिक्वायरमेंट है, असेसमेंट टूल्स क्या-क्या लगेंगे, असेसमेंट के क्या कितना समय लगेगा, सारी चीज़ें आपको असेसमेंट के पहले इंटरप्रेट करनी है, समझना है। असेसमेंट को मैनेज करना बहुत बड़ी बात होती है और ये भी आपको आना चाहिए कि कैसे मैनेज होगी, बच्चों को या कैंडिडेट्स हैं उनको कैसे आप मैनेज करेंगे, उनके असेसमेंट्स को कैसे मैनेज करेंगे, सारी कहानी होती है।
रिकॉर्ड करना बहुत ज़रूरी है। असेसमेंट को एज एन एविडेंस हमेशा रिकॉर्डिंग कैसे होगी, कितने समय की रिकॉर्डिंग होनी चाहिए, फोटोग्राफ्स, वीडियोस को कैसे आप कैप्चर करेंगे, सारी कहानी होती है। समय से असेसमेंट कंप्लीट करिए। देखिए समय सबका कीमती होता है, आपका भी, कैंडिडेट्स का भी, ट्रेनर्स का भी, ट्रेनिंग पार्टनर्स का भी। समय से कंप्लीट करिए। आपको प्रैक्टिस करनी होती है, ड्रेस रिहर्सल करना होता है, टाइम मैनेजमेंट का कि कैसे समय से आप सारी एक्टिविटीज कर ले, क्योंकि असेसमेंट बहुत लंबा प्रोसेस होता है, वो सारी एक्टिविटीज आपको समय से कंप्लीट करनी होती है। इसके साथ साथ आपको कुछ चीज़ें रिव्यू करनी होती है। आपको जानना चाहिए कि भाई आपके टारगेट कैंडिडेट्स कौन से हैं, किस लेवल के हैं, क्या क्वालिफिकेशन पैक है जिसके आपको असेसमेंट लेना है, जगह कौन सी है, किस डेट है, कहाँ क्या टाइम है असेसमेंट का, और एसपीओसी जिसको हम बोलते हैं सिंगल पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट का कॉन्टैक्ट डिटेल्स क्या है, क्योंकि उनसे आपको बात करनी है। असेसमेंट टूल्स क्या-क्या लगेंगे, question paper, feedback forms, award sheet, ये सारी चीज़ें आपको डेवलप करनी है, डिस्कशन करना है, असेसमेंट एजेंसी से लेना है। आप कौन सा असेसमेंट मेथड इस्तेमाल करने वाले हैं, ये भी आपको पहले से प्रैक्टिस करके प्लान करना है। इसके साथ साथ आपको जब सेंटर पे पहुँच गए तो जो भी आपके टारगेट लर्नर्स हैं, जो भी प्रतिभागी हैं, जो सीखने आए हैं, उनसे आपको बातचीत करनी है, उनको बताना है कि भाई असेसमेंट का पर्पस क्या है। बहुत ज़रूरी है ये बताना कि भाई क्यों असेसमेंट कराई जा रही है, आप क्या प्रोसेस लेंगे असेसमेंट कराने में। आपको साथ साथ बताना है कि कितने समय का ये पूरा असेसमेंट का प्रोसेस होगा। फिर साथ में आपको बताना है कि आपके जो असेसमेंट कराओगे इसके रूल्स क्या है। देखिए रूल्स बताएँगे पहले से तो आप सुरक्षित रहेंगे, आपका प्रोसेस स्ट्रांग बनेगा, वैलिड बनेगा। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप बताएँ कि क्या-क्या आपके उस पर्टिकुलर असेसमेंट प्रोसेस में क्या है। अटेंडेंस लें, सारे एविडेंसेस कैप्चर करें, डॉक्यूमेंट्स को इकट्ठा करें सही तरीके से, वेरीफाई करें कि जो डॉक्यूमेंट आपने इकट्ठा किया वो सही है कि नहीं, and the most important confidentiality को फॉलो करें, किसी भी तरीके से किसी भी तरीके से डेटा ब्रीच ना हो। दूसरा मॉड्यूल कहता है assess vocational skills knowledge and understanding. वही आपको अब इनकी skill knowledge and understanding assess करना है। सबसे पहले interpret assessment standards. Assessment standards आपको मिलता है क्वालिफिकेशन पैक में। सबसे पहले आपको पढ़ना जरूरी है और आपको ये समझना जरूरी है कि भाई असेसमेंट स्टैंडर्ड्स है क्या, क्या स्टैंडर्ड्स हैं जिनके बेसिस पर आपको मूल्यांकन करना है बच्चों का। मैच एंड मेजर एविडेंस, जब भी आप एविडेंस इकट्ठा कर रहे हैं, जब फोटोग्राफ, वीडियोस, हमने एविडेंस की बात की, एविडेंसेस हर एक वो चीज जो ये जस्टिफाई करती है कि असेसमेंट इस दिन पर्टिकुलर दिन स्टैंडर्डाइज तरीके से हुआ है, वो एविडेंस होता है। Photographs, videos, feedback form, attendance sheet, question paper, ये सारी चीजें एविडेंस होता है।
तो आपको ये मैच करना होता है, ये देखना होता है कि जो एविडेंस है आपका, जो भी आपका एविडेंस है, वो चेक करना होता है कि वो सही है कि नहीं है, सफिशिएंट है कि नहीं है। हमने ऑलरेडी रूल ऑफ एविडेंस में देखा, वैलिड है कि नहीं है, करंट है कि नहीं है। अभी आगे चल के भी आप देखोगे इसमें, ठीक इस स्लाइड के बाद है कि वो रूल ऑफ एविडेंस के हिसाब से आपको देखना होता है, ठीक है। एग्जामिन करिए, देखिए कि जो एविडेंस इकट्ठा हुआ है वो सही भी है कि नहीं, फोटोग्राफ्स ब्लर तो नहीं आ रही, ठीक है। आपको ये देखना है कि जो भी आप असेसमेंट कराएँ, जो भी आप जजमेंट ले, वो कंसिस्टेंट हो, वो वैलिड हो, वो फेयर हो। ऐसा नहीं कि कोई दूसरा एसेसर सेम बच्चे के असेसमेंट करने आ रहा है तो वो टॉपर निकल गया और आप में वो फेल हो रहा है, या आप में वो टॉपर है और दूसरा एसेसर उसी समय असेसमेंट करने आ गया और वो फेल फेल हो रहे हैं। आपका जजमेंट कंसिस्टेंट होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अवेलेबल एविडेंसेस, जो भी एविडेंसेस हैं वो रूल ऑफ एविडेंस के हिसाब से हैं। रूल ऑफ एविडेंस जानना बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है कि देखिए जब भी आप एविडेंस की बात करते हैं तो वो एज पर रूल होना चाहिए, कुछ भी एविडेंस आप नहीं दे सकते हो। पहली चीज तो वो वैलिड होना बहुत जरूरी है। जब हम वैलिडिटी की बात करते हैं इसका मतलब ये होना चाहिए कि जिस लेवल या जिस जॉब रोल की बच्चों की ट्रेनिंग हुई है वो ही उसी लेवल और उसी जॉब रोल की परीक्षा होनी चाहिए, मूल्यांकन होना चाहिए, उसी लेवल का असेसमेंट होना चाहिए और जो भी एविडेंस होना चाहिए वो उसी लेवल का दिखाना चाहिए, रिफ्लेक्ट करना चाहिए। सफिशिएंट, दूसरा आता है सफिशिएंट। सफिशिएंट की कहानी क्या होती है कि जो एविडेंस हो वो क्वांटिटी उसकी सफिशिएंट हो। उससे क्या होता है कि आप स्टूडेंट की कॉम्पिटेंसी, स्टूडेंट की योग्यता पे एक निर्णय ले सकेंगे, है ना। मान लीजिए आपने सिर्फ अटेंडेंस लिया, फोटोग्राफ्स नहीं ली, तो ये इनसफिशिएंट हो गया। आपको सफिशिएंट एविडेंसेस इकट्ठा करने हैं ये प्रूव करने के लिए, बताने के लिए किसी भी कैंडिडेट की योग्यता, कॉम्पिटेंसी को। ऑथेंटिक रखिए, जरूरी है। जिस बच्चे की आपने असेसमेंट ली है उसी का एविडेंस उसके नाम के आगे अटैच होना चाहिए। करंट, करंट मीन्स वर्तमान, हमेशा वर्तमान होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने किसी पुराने बैच का कोई एविडेंस दे दिया, हमेशा एविडेंस करंट का होना चाहिए। तो ये चार रूल्स होते हैं जिसमें हम बोलते हैं वैलिड, सफिशिएंट, ऑथेंटिक एंड चौथा होता है करंट। चलिए, इसके अलावा कुछ चीज़ें होती हैं कि आपको टेक्नोलॉजी का आना बहुत ज़रूरी है, कंप्यूटर और एप्लीकेशन असेसमेंट कैसे कराई जाती है पता होना चाहिए, एविडेंस को रिकॉर्ड कैसे करते हैं वो पता होना चाहिए, वीडियो रिकॉर्डिंग जो भी की है उसको देखना चाहिए कि भाई ये सही हुई है कि नहीं, है ना, ऑथेंटिकेट करना बहुत ज़रूरी है, है ना। इसके साथ साथ आपको चेक करना है कि सब कुछ है, मतलब टेक्निकली आपको साउंड होना चाहिए। आपको हमेशा ये भी देखना है कि जो आपका वर्क एरिया है वो क्लीन है, असेसमेंट एरिया क्लीन हो, है ना। आपको अगर किसी भी तरीके की हाउस कीपिंग की रिक्वायरमेंट है तो आपको फैसिलिटेटर को बताना है कि भाई इस टूल या इस इक्विपमेंट को मेंटेनेंस की जरूरत है, इसको कराइए। अगर तब भी कुछ नहीं होता है तो उसको सही जगह पे एस्केलेट करिए, आगे बढ़ाइए, शिकायत करिए सही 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 कंसर्न पर्सन को, है ना।
अब इसके साथ साथ होता है कि हमेशा सेफ वर्किंग एनवायरनमेंट को आप प्रमोट करिए। कोई ऐसी एक्टिविटी मत कराइए जिससे किसी भी तरीके का जोखिम हो। अगर कुछ ऐसी एक्टिविटी है तो उसको तुरंत वहीं रोकिए और फर्स्ट एड वगैरह देने के बाद आप ये देखिए कि भाई क्या कहीं उस एक्टिविटी की वजह से तो ये एक्सीडेंट नहीं हुआ। हमेशा रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रेटजीज रखिए और हमेशा देखते रहिए कि कोई भी एक्टिविटी हो रही है या आपके जो क्लासरूम है जहाँ पर असेसमेंट करा रहे हैं वो सेफ हो। अगर किसी भी प्रकार का हेल्थ हजार्ड आपको किसी भी तरीके से आपको लगता है कि कहीं कोई इशू है तो आप उस चीज़ को त्वरित निर्णय लीजिए, त्वरित कार्रवाई करिए जिससे कोई बड़ा मिसमैनेजमेंट होने से आप बच सकें। हमेशा जो भी कुछ सेफ्टी रिकॉर्ड है उसको डॉक्यूमेंट करिए। डॉक्यूमेंट करना बहुत ज़रूरी है कि भाई फलाने कैंडिडेट को ये हुआ था और इस पर मैंने यूँ कार्रवाई करी। इसके साथ साथ आपको हमेशा एक बात कही जाती है कि कॉम्पिटेंसी के आधार पर आपको हमेशा अपने ट्रेनिंग डिसीजन लेना है, तो वो चीज़ बहुत ज़रूरी है। अब वही चीज़ कह रहे हैं कि अ, कोई भी जो प्रोसीजर है ना या इंस्ट्रक्शंस है हजार्ड को डील करने में, किसी भी तरीके की जो डेंजरस सिचुएशन होती है वो आपके स्कोप ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज और आपकी योग्यता के आधार पर होना चाहिए। हमने पहले भी चर्चा की है कि अगर आपको फायर फाइटिंग की ट्रेनिंग नहीं है, सेंटर पर आग लगती है तो आपने फायर फाइटिंग इक्विपमेंट लेके आग नहीं बुझाना। पहली प्रायोरिटी आपके हमेशा लर्नर्स होते हैं, उनको पैनिक सिचुएशन में नहीं आने देना है, उनको पहले इवैक्यूएट करना है, ठीक है। तो within the scope of responsibilities अगर आपको किसी को फर्स्ट एड नहीं देने आता है, आप नहीं पता, तो आप प्लीज कंसर्न पर्सन को रिक्वेस्ट करिए, बुलाइए। खुद कभी भी अपने स्कोप ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी से आगे जाके मत करिए, क्योंकि ये अगले के लिए खतरा हो सकता है। डॉक्यूमेंट करिए, हर एक चीज को डॉक्यूमेंट करिए, कोई भी दुर्घटना और अच्छी घटना सबको डॉक्यूमेंट करिए और डॉक्यूमेंट करके कंसर्न टीम को भेजिए। अगर वही बात है कि किसी को फर्स्ट एड की ज़रूरत है तो आप सपोर्ट करिए, और किसी भी तरीके की किसी को केयर चाहिए या पर्सनल हाइजीन की आवश्यकता है तो उनको आप अटेंड करिए। इमरजेंसी और पोटेंशियल इमरजेंसी सिचुएशन को पहचाने। अब आप देख रहे हैं कि एसी शॉर्ट सर्किट हो रहा है, आपने तुरंत उस टाइम ये एनालाइज करना है, असेस कर लेना है कि भाई ये डेंजरस है। ट्रेनिंग सेंटर मैनेजर एसपीओसी को या फैसिलिटेटर को बताइए कि भाई यहाँ पर स्पार्क हो रहा है या यहाँ पानी फैला हुआ है, है ना, ये गीला है, यहाँ पर स्लिप होने का डर है, ये सारी चीज़ें आपको देखनी होती है। इमरजेंसी प्रोसीजर फॉलो करिए, पैनिक मत होइए किसी भी सिचुएशन में, ना खुद पैनिक करिए ना लोगों को पैनिक होने दीजिए। और अगर कोई इमरजेंसी होती है तो उसको रिपोर्ट करिए, डॉक्यूमेंट करके रिपोर्ट करिए, बताइए।
देखिए, apply principles of professional practice at the work place, ये लास्ट मॉड्यूल होता है। हमेशा प्रोफेशनल अपीयरेंस में जाइए, फॉर्मल कपड़े पहन के जाइए, because ये बहुत सिंसियर जॉब रोल है, सेंसिटिव काम है, इसमें आपका प्रोफेशनल दिखना बहुत ज़रूरी है। हमेशा जो इंटरेक्ट करिए वो प्रोफेशनली इंटरेक्ट करिए, जिससे कि एक एक अच्छा प्रोफेशनल एनवायरनमेंट, असेसमेंट एनवायरनमेंट हो जाए। ठीक है, हमेशा देखिए कि आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने पर्सनल और प्रोफेशनल गोल्स और ऑब्जेक्टिव बनाइए। देखिए बहुत ज़रूरी है, जब हमने अपने लिए कोई गोल निर्धारित कर लिया या हमने कोई ऑब्जेक्टिव बना लिया तो हम खुद को फोकस रख रहे हैं। मेरे जीवन में या हमारे जीवन में एक एक उद्देश्य है, हम मोटिवेटेड हैं। जब हम मोटिवेटेड रहेंगे तभी जाके हम अपने लर्नर्स को मोटिवेट कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने गोल एंड ऑब्जेक्टिव पर्सनल, इसके साथ साथ प्रोफेशनल खुद बनाएँ। इससे आपकी ग्रोथ होगी और आपके साथ साथ आपके लर्नर्स की ग्रोथ होगी। अपनी स्ट्रेंथ, अपनी स्ट्रेंथ और वीकनेस दोनों को पहचानिए, स्ट्रेंथ को बढ़ाइए, वीकनेस पे काम करिए सो that वो वीकनेस खत्म हो जाए और फिर आप strength as a brilliant trainer बनके, असेसर बनके बाहर आए। खुद की कैपेसिटी को हमेशा चेक करते रहिए। जो आपने ऊपर गोल सेट किए, ऑब्जेक्टिव सेट किए, जैसा यहाँ पर आपने देखना है कि एक एक टाइम के बाद खुद असेस करिए कि क्या वो गोल कंप्लीट कर पाए हो आप, क्या आपने जो सेट किया था साल के शुरुआत में वो मिड में चेक करिए कि क्या आप उसके लिए कोई आपने कदम उठाया है। ये सारी चीजें होती हैं apply principles of professional practices. अपनी पर्सनल डेवलपमेंट नीड्स देखिए, हो सकता है आपको कम्युनिकेशन स्किल्स की जरूरत हो, हो सकता है आपको फ्रेंच सीखने की जरूरत हो, इंडिया की बात करें हो सकता है आपको गुजरात में आप ट्रेनिंग दो गुजराती सीखने की जरूरत हो, लैंग्वेज, टेक्निकल, हर एक चीज, किसी भी तरीके की अगर आपको डेवलपमेंट की जरूरत है तो आप उसको पहचानिए, सीखते रहिए। सबसे जरूरी चीज है सीखते रहना। जब आप हमेशा सीखने का प्रयास करेंगे तो आप लोगों को सिखा भी पाएंगे। खुद को पहचानिए, खुद का मूल्यांकन करिए लोगों के फीडबैक से। जो भी लोगों फीडबैक देते हैं उसको सकारात्मक तरीके से लीजिए, उसको कंस्ट्रक्टिव वे में लीजिए और उससे सुधार करिए अपने कंटेंट में, अपने डिलीवरी में। ये बहुत जरूरी है। टीम वर्क में काम करिए। जब भी हम टीम वर्क की बात करते हैं इसका मतलब होता है कि आपने मिलके काम करना है, एक साथ टीम वर्क, एक दूसरे को रिस्पेक्ट करना बहुत जरूरी है। Last is handling conflict of interest. बहुत जरूरी है जब भी किसी से, जब आप टीम में काम करते हैं तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होता है, उसको मैनेज करना बहुत जरूरी है। बातचीत करिए, एक अच्छा कम्युनिकेशन चैनल रखिए और किसी भी किसी भी आ, कोई बात होती है उसको टालिए नहीं, उसको हैंडल करना सीखिए।
नेगोशिएशंस आना चाहिए। कभी भी आप बाहर बात करते हैं, आपको पता होना चाहिए बात कैसे रखनी है, अपनी बात कैसे रखनी है, अपनी बात को कैसे जस्टिफाई करना है। सो विद this हमने TOA training of assessor का पूरा मॉड्यूल कंप्लीट कर लिया है। देखिए आप लोग हमसे संपर्क स्थापित कर सकते हैं, मेरा नंबर आपके पास है, मेरी ईमेल आईडी आपके पास है। ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको किसी भी तरीके का डाउट होता है या किसी भी तरीके का आपको लगता है कि आपको हेल्प चाहिए तो आप मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरे कॉन्टैक्ट डिटेल्स ऑलरेडी आपके पास है। बहुत बहुत धन्यवाद। Wish you all the best. Thank you so much.